नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभव वन। मित्रों, पिछले कुछ समय से हम लोग जो राशि के अनुसार आपका दाम्पत्य जीवन कैसा होगा, ये जो सीरीज चला रहे हैं, आप लोगों ने इसको बहुत पसंद किया, बहुत सराहना की, ढेरों लाइक्स, ढेरों कमेंट और शेयर आपके मिले, जिससे हमारा उत्साह बहुत बढ़ा है। हम लोगों ने दूसरी सीरीज शुरू की है उसी क्रम में, जिसमें हम आपको बता रहे हैं कि 12 राशि की महिलाओं के साथ अलग-अलग राशि के पुरुषों का दाम्पत्य जीवन, दाम्पत्य सुख का योग कैसा होता है। इसी क्रम में आज हम लोग बात करेंगे कि अगर वृषभ राशि की महिला हो, यानी स्त्री, अगर लड़की वृषभ राशि हो, तो बाकी अन्य राशि के लोगों के साथ उनका दाम्पत्य जीवन कैसा होता है। तो हम लोग इस क्रम में सबसे पहले बात करते हैं कि अगर कन्या वृषभ राशि है और लड़का जो है वो मेष राशि हो, तो आपके दाम्पत्य जीवन का योग कैसा बनता है। मेष के पुरुष थोड़ा सा स्वाभिमानी स्वभाव के होते हैं, इसलिए वे महिलाओं के आगे झुकना पसंद नहीं करते। वृषभ की महिलाएं अपने सौंदर्य पर बहुत ज़्यादा नाज करती हैं, घमंड करती हैं, जिस वजह से आपसी टकराव की स्थिति जन्म लेती है। यदि रिश्तों में दोनों लोग समझौता करने का प्रयास करें तो दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा चलता है। तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, थोड़ा सा आपस में अंडरस्टैंडिंग बनाने की जरूरत है। अब बात करेंगे कि वृषभ की महिला और वृषभ का पुरुष अगर हो तो आपस का संबंध कैसा होगा, क्योंकि दोनों की राशियां सामान्य एक हैं, समभाव है, तो आपस का दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा चलता है। थोड़ा सा आपको समझदारी दिखाने की आवश्यकता होती है और कुल मिलाकर के कहा जाए तो आपका दाम्पत्य सुख बहुत बेहतर, बहुत उत्तम होता है। अब बात हम लोग करेंगे वृषभ की महिला और मिथुन का पुरुष अगर होता है तो आपस का दाम्पत्य जीवन कैसा होगा। वृषभ एक स्थिर राशि है, जिस कारण इनका प्रत्येक कार्य धीमी गति से होता है। वृषभ का पुरुष मेहनती और लगनशील होता है। पुरुष की पारिवारिक समझदारी बहुत बेहतर होती है। वृषभ की स्त्री का स्वभाव जो होता है वो थोड़ा सा निर्देश वाला होता है, तो इस कारण से इन दोनों में आपस में थोड़ी सी तनाव की स्थिति, तू-तू मैं-मैं की स्थिति आती है और आपका दाम्पत्य जीवन जो है वो औसत यानी एवरेज कहा जाता है। अब बात हम लोग करेंगे कि अगर वृषभ की महिला हो और कर्क का पुरुष हो तो दाम्पत्य सुख कैसा होगा। इन दोनों में तात्विक साम्यता दिखती है। कर्क के पुरुष में चंचलता और शरारत भरी होती है और वृषभ की स्त्री अपने काम से काम रखने वाली होती है। पुरुष को वृषभ की स्त्री को छेड़ने में काफी आनंद मिलता है, स्त्री को इस बात से क्रोध आता है। थोड़ी बहुत नोकझोंक भी होती रहती है, फिर भी जीवन ठीक-ठाक चलने वाला होता है।
अब बात अगर वृषभ की महिला हो और पुरुष जो है वो सिंह राशि का हो। वृषभ का भूमि तत्व है और सिंह का अग्नि तत्व है। इन दोनों तत्वों में आपसी विरोधाभास है। सिंह, सिंह का अहंकारी और क्रोधी स्वभाव वृषभ की स्त्री को पसंद नहीं आता। सिंह हर बात में, हर बात को अपने ईगो पर ले लेता है, अहम का टकराव होता है। वृषभ की स्त्री अपने खुश मिजाज स्वभाव से सिंह को बांधने का प्रयास तो पूरा करती है, लेकिन बात फिर भी नहीं बन पाती। इनका विवाह संबंध आपस में बहुत उचित नहीं बताया गया। अब बात की वृषभ की महिला हो यानी लड़की जो है वृषभ राशि हो और लड़का जो है वो कन्या राशि हो, इन दोनों राशियों में तात्विक साम्यता है और इनके स्वामी भी आपस में मैत्री का भाव रखते हैं। वृषभ की महिला कन्या के परिवार को लेकर के चलती है, लेकिन कन्या के पुरुष से अपेक्षा करती है कि वो भी मेरे परिवार का बराबर ध्यान रखे और अच्छा सोचे मेरे परिवार के बारे में। दोनों में वैचारिक साम्यता रहती है, इसलिए दोनों की पटरी आपस में बहुत अच्छी खाती है और जोड़ी बहुत उत्तम बताई गई है। अब बात करते हैं कि वृषभ की महिला हो और तुला का पुरुष हो तो आपस का संबंध कैसा होता है। ये दोनों लोग आपस में शारीरिक प्रेम तो करते हैं, किंतु मानसिक प्रेम एक दूसरे के प्रति कम ही होता है। तुला का उग्रवादी और तानाशाही स्वभाव जो है वो वृषभ की सौम्यता पर सदैव भारी पड़ता है, इसलिए आपस में टकराव होता है। यदि तुला का पुरुष अपनी तानाशाही कम कर दे तो अच्छी निभ सकती है और जोड़ी औसत कही जाती है। अब बात करते हैं वृषभ और वृश्चिक के बारे में कि अगर वृषभ की महिला है और वृश्चिक का पुरुष है, वृषभ की स्त्री के शालीन स्वभाव के आगे वृश्चिक का क्रोधी स्वभाव कुछ कम हो जाएगा, क्योंकि दोनों में तात्विक साम्यता है। इनके स्वामी मंगल और शुक्र भी आपस में सम है। वृश्चिक का पुरुष अपनी गलती दूसरे पर थोपने का प्रयास सदैव करता है, ये वृष की स्त्री को बर्दाश्त नहीं होता। कुल मिलाकर के स्त्री को ही अधिक सहना पड़ता है, तभी जाकर के दाम्पत्य जीवन ठीक चलता है। इनका रिश्ता आपस में ठीक ठाक कहा गया है। अब बात की वृषभ की महिला हो और धनु जो है वो पुरुष की राशि हो। वृषभ की स्त्री भौतिक सुख कारक होने के कारण खूबसूरती की चाह तथा दैहिक सुखों को पसंद करती है। धनु का पुरुष अपने कर्तव्य को लेकर के चिंतनशील रहता है और निरंतर एक बेहतर लक्ष्य को भेदने का प्रयास करता रहता है। इनके विचारों में विरोधाभास की स्थिति रहती है। विवाह संबंध सामान्य कहा जा सकता है। अब बात करेंगे वृषभ और मकर के बारे में, यानी कन्या की वृषभ राशि और पुरुष की पति की मकर राशि। वृषभ की महिलाओं को जल्दी गुस्सा आएगा नहीं, किंतु जब आएगा तो बैल की तरह आएगा। मकर का पुरुष अपने तर्क से इस गुस्से को नियंत्रित करेगा। मकर की सामाजिक सक्रियता और ध्यान रखने की जो प्रवृत्ति है, सबका ध्यान सबका ख्याल रखने की जो प्रवृत्ति है, वो वृषभ की स्त्री को अपनी ओर आकर्षित करती है और अपना मुरीद बना लेती है। इस जोड़ी को आदर्श जोड़ी कहा जा सकता है।
अब बात करते हैं वृषभ और कुंभ के बारे में कि अगर कन्या की राशि वृषभ है और लड़के की राशि कुंभ हो तो आपस का संबंध कैसा होगा। ये आपस में यदि झूठ ना बोले तो इनके संबंध सदैव मधुर बने रहते हैं। कुंभ अपने गंभीर स्वभाव के कारण जल्दी कोई बात बताता नहीं है। वृषभ की स्त्री हर बात जानने के लिए सदैव व्याकुल रहती है। स्वभावतः दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं है, बस एक दूसरे को समझने की आवश्यकता है और आपका रिश्ता आपस में सामान्य बताया गया है। अब बात करते हैं वृषभ और मीन के बारे में। दोनों में तात्विक साम्यता दिखती है, लेकिन वृषभ की स्त्री मीन के पुरुष को जितना प्यार करेगी उतना मीन का पुरुष उसको प्यार नहीं करेगा। वृषभ को मीन से सदैव अपेक्षा यानी उम्मीदें होती हैं। ये तनाव का मुख्य कारण बन जाता है क्योंकि उनको अपने पतियों की तरफ से बहुत अटेंशन, बहुत केयर प्राप्त नहीं हो पाती। इन दोनों का पारिवारिक और सामाजिक तालमेल बहुत गजब का होता है। इनका वैवाहिक रिश्ता आपस में बहुत अच्छा बताया गया है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी। आप सभी से आग्रह है कि आप जब भी मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तु शास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।